जहां पे कि हम क्या करते हैं, हम एक पैसेज उठाते हैं, हम एक principles, multiple principles of law को समझते हैं। तो कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट बेसिकली होता क्या है कि अगर आप कोई सामान कमर्शियल पर्पस के लिए खरीदते हो तो आप कंज्यूमर नहीं कहलाओगे कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट के अंडर। सेल्फ एम्प्लॉयमेंट अगर हो रही है तो आप कंज्यूमर हो, लेकिन अगर कमर्शियल नेचर का है तो आप कंज्यूमर नहीं कहलाओगे। हेलो दोस्तों, मैं हूं वैभव प्रकाश और स्वागत करता हूं आपका इस सेशन में StudyIQ Law Entrance पे, जहां पे कि हम लीगल रील्स सेशन करेंगे 19 सितंबर की। और ये है हमारा डेली डोज ऑफ लॉ, जहां पे कि हम क्या करते हैं, हम एक पैसेज उठाते हैं, हम एक principles, multiple principles of law को समझते हैं और उसके क्वेश्चंस को अप्लाई करके देखते हैं कि किस तरीके से हमें वो एप्लीकेशन करना चाहिए। तो ये आपके सभी law entrance एग्जामिनेशंस में ये एक सेशन जो है वो आपके काम आएगा। आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि जल्दी से आप हमारे टेलीग्राम और इंस्टाग्राम पे हमें फॉलो करिए और हमसे जुड़िए, क्योंकि टेलीग्राम पे ऑन अ डेली बेसिस जो है मैं आपको प्रैक्टिस के लिए डेली फ्री मटेरियल जो है वो अपलोड करते रहता हूं। और अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप मुझसे टेलीग्राम पे या फिर इंस्टाग्राम पे जुड़ सकते हैं और पूछ सकते हैं। आइए चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को और देखते हैं कि क्या प्रिंसिपल है जो हमें दिया हुआ है। जैसा कि अभी हम कंटिन्यू कर रहे हैं, ये passage again is a passage जो कि CLAT के 2023 एग्जामिनेशन में आया था और पूछा गया था, तो इसीलिए यहां लिख देते हैं CLAT 2023, ठीक है। तो CLAT 2023 में यह पैसेज जो है वो पूछा गया है। तो अभी क्या करना है, हम दो मिनट का समय लेंगे और आप आराम से इसको पढ़ेंगे एंड उसके बाद फिर हम इसके ऊपर डिस्कस करेंगे और चर्चा करेंगे, ठीक है। So your time starts now.
चलो, तो क्योंकि दो मिनट आपका समाप्त हो चुका है, अब क्या करेंगे, अब हम इसको समझते हैं, इस पैसेज को समझते हैं और देखते हैं कि ये क्या कह रहा है। तो जैसे कि आपने ये पैसेज पढ़ा होगा, आपको एक चीज समझ में आ गई होगी कि ये बात कर रहा है कंज्यूमर्स के ऊपर, ठीक है, और ये बात हो रही है एक लॉ जिसे कहते हैं कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट, ठीक है। तो कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट बेसिकली होता क्या है कि कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट जो है वो हम जैसे कंज्यूमर्स को, जो कि कोई सामान खरीदता है अपने यूज के लिए, अपने डे टू डे रोजमर्रा की जिंदगी के लिए, जैसे मैंने ये पेन खरीदा, आप फोन खरीदते हो, तो ऐसे बहुत सारे चीजें जो हम खरीदते हैं वो हम एक कंज्यूमर बनते हैं। एंड उसी के बाद बारे में बात कर रहा है कि कंज्यूमर्स हैव सर्टेन राइट कि अगर उनके गुड्स या सर्विस, ठीक है, सर्विसेज या फिर गुड्स अगर वो सही नहीं हुए तो उसके अगेंस्ट वो कंप्लेन जो है वो कर सकते हैं। तो सबसे पहले अगर देखें तो एक प्रिंसिपल ये कह रहा है कि person buying and using the goods and services. तो अब यहां पे ये कह रहा है कि कंज्यूमर जो है वो कोई भी व्यक्ति होता है जो कोई सामान को खरीदता है या किसी सर्विस को खरीदता है। सर्विस को खरीदने का मतलब क्या हुआ, जैसे फॉर एग्जाम्पल आपने कोई सर्विस अर्बन कंपनी नामक यू नो पोर्टल से बुक करी, ठीक है, प्लम्बर की सर्विसेज आपने बुक करी और वो अच्छी नहीं रही, तो वहां पे भी आप कंज्यूमर हो गए। लेकिन फिर ये एक और ये चीज कह रहा है कि एनीवन हु यूजेस देम। अब ये भी हो सकता है कि मैंने खरीदी नहीं हो, मुझे गिफ्ट करी हो, तो ऐसे कैसे, एंड एग्जैक्टली व्हाट ये तो आपको बोल भी रहा है कि अगर आप एक मूवी जाते हो, मूवी टिकट खरीद के, आ, तो भी आप एक कंज्यूमर हो, या फिर अगर आपको कोई एक गिफ्ट वाउचर गिफ्ट मिलता है किसी और के द्वारा तो भी आप कंज्यूमर रहोगे, ठीक है। सो ये हो गया एक पर्सन। दूसरा है जो कि थोड़ा सा ट्रिकी है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है, person using goods for self employment and not for commercial purpose. Basically ये यहां पे आपको ये कह रहा है कि अगर आप कोई सामान कमर्शियल पर्पस के लिए खरीदते हो तो आप कंज्यूमर नहीं कहलाओगे कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट के अंडर। लेकिन अगर आप कोई गुड्स को खरीद रहे हो सेल्फ एम्प्लॉयमेंट को, सिर्फ और सिर्फ अपने लाइवलीहुड को जीने के लिए, अपने, आ, यू नो, अपनी सैलरी अर्न करने के लिए, कुछ बेसिक अमाउंट अर्न करने के लिए, अगर आप वो करने के लिए कर रहे हो, आप सेल्फ एम्प्लॉयड हो, खुद ही को आप एम्प्लॉय किए हुए हो, तब वहां पे आप कंज्यूमर कहलाओगे, इवन इफ अगर वो थोड़ा कमर्शियल नेचर टाइप का होता है तो। लेकिन एसेंशियली आपका ये प्रिंसिपल यही है कि कमर्शियल नेचर के जो है, कमर्शियल पर्पसेस के हैं, वो आपके, आ, कंज्यूमर के अंडर नहीं आएंगे। तो यहां पे एग्जाम्पल के तौर पे क्या दिया हुआ है आ, कि goods for like for example artists, ठीक है, जो अपना कुछ आर्ट सप्लाईज खरीदते हैं अपने काम के लिए, या फिर ब्यूटिशियंस जो ब्यूटी प्रोडक्ट्स खरीदते हैं, वो कंज्यूमर्स हैं। क्यों? क्योंकि वो सेल्फ एम्प्लॉयमेंट के लिए काम कर रहे हैं। लेकिन अगर मान लीजिए कि मैंने बहुत सारे लोगों को रखा हुआ है, ठीक है, मेरा एक पूरा फुल फ्लेजेड बिजनेस है और मैं उस बिजनेस को रन करने के लिए कोई सामान खरीदता हूं, तो ऐसे केस में क्या होगा? आप बोलोगे वो कमर्शियल नेचर का है, वो सेल्फ एम्प्लॉयमेंट नहीं है। ठीक है, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट का मतलब कि सिर्फ और सिर्फ मैं काम कर रहा हूं। अगर मैंने बहुत सारी टीम रख ली, there are many people working under me, तो फिर वो सेल्फ एम्प्लॉयमेंट नहीं हुआ, फिर वो कमर्शियल नेचर के अंडर आ जाएगा। ठीक है, उसके बाद तीसरी बात कह रहा है पर्सन यूजिंग ऑनलाइन फैसिलिटीज। तो आजकल जैसे हम लोग अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, मिंत्रा, आजियो एटसेट्रा एटसेट्रा हम लोग यूज करते रहते हैं, तो वो ये भी कह रहा है कि जो ऑनलाइन फैसिलिटीज ले रहे हैं, तो अगर आप वहां पे कुछ खरीद रहे हो या फिर आप हायर कर रहे हो किसी गुड्स और सर्विस को ऑनलाइन, तो भी आप कंज्यूमर बनोगे। अब ये क्या एग्जाम्पल हो सकता है, हम क्या हायर करते हैं ऑनलाइन, जैसे फॉर एग्जाम्पल ओला और उबर, है ना, दीज आर ऑनलाइन सर्विसेज जो कि हम बुक करते हैं, हमने कुछ खरीदा नहीं है but we are hiring a service online, तो दैट वे हम यहां पे भी कंज्यूमर कहलाएंगे ओला उबर के केसेस में भी। जैसे ऑनलाइन क्लोथ्स वेबसाइट का बताया आपको, एक एग्जांपल दे दिया, बहुत ही सिंपल सा था। उसके बाद चौथा प्रिंसिपल आपको यह दिया हुआ है कि people who are facing issues relating to food, खाने को लेके अगर हम बात करते हैं तो चाहे एडल्टरेशन हो, मिलावट हो, पुअर क्वालिटी हो, खराब क्वालिटी का खाना आपको मिल गया हो, सर्विस आपको सही से नहीं मिली हो, लाइक फॉर एग्जाम्पल जैसे यहां पे दिया हुआ है from water that goes into the production की क्या पानी यूज हो रहा है, टू की जूस जो है वो एक्सपायर्ड तो नहीं है, sale of animals like chicken mutton वो जो है वो फ्रेश है कि नहीं। अब जैसे मान लीजिए हम ऑनलाइन ही आ, कुछ चिकन या मटन ऑर्डर करते हैं और वो स्टेल निकलता है, वो बासी निकलता है, वो स्मेल करता हुआ निकलता है, तो I am a consumer for that purposes and उस केस में मैं क्या करूंगा, मैं जाके कंप्लेन कर सकता हूं under consumer protection act. So ये चार कैटेगरी जो है वो आपके लिए बनाया है under the कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट। तो एक बार क्विकली बस एक बार याद कर लेते हैं क्या क्या है कि पर्सन जो खरीद रहा है या यूज कर रहा है किसी भी गुड्स एंड सर्विसेज को, ठीक है, नॉट नेसेसरी कि आपको खरीदना जरूरी है, अगर आपको गिफ्ट में भी मिला है, आप कोई सर्विस यूज कर रहे हो तो भी आप कंज्यूमर कहलाओगे। दूसरा, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट अगर हो रही है तो आप कंज्यूमर हो, लेकिन अगर कमर्शियल नेचर का है तो आप कंज्यूमर नहीं कहलाओगे। तीसरा, अगर आप कोई ऑनलाइन फैसिलिटी यूज कर रहे हो, चाहे वो अमेजॉन हो, फ्लिपकार्ट हो, ओला हो, उबर हो, तो भी उसमें गुड्स खरीद रहे हो या सर्विसेज ले रहे हो, इन बोथ द कैटेगरीज और केसेस आप कंज्यूमर कहलाओगे। पीपल फेसिंग इश्यूज, अगर आप कोई खाने की बात करते हैं कि आपको क्या क्वालिटी ऑफ खाना मिल रहा है, क्या क्वालिटी ऑफ पानी यूज किया जा रहा है, anything and everything, the quality of chicken, mutton, vegetables, etcetera etcetera, वो सब कुछ कवर होगा as you would be considered to be a consumer, ठीक है। तो ये बहुत ही बेसिक सा प्रिंसिपल्स थे, ये चार पांच प्रिंसिपल्स थे। अब हम लोग को देखना है क्वेश्चन। तो क्वेश्चन क्या है? सबसे पहला क्वेश्चन कह रहा है क्लिंट लियोने मेरियन लिमिटेड कोई एक कंपनी है, is a factory manufacturing bicycles. For the purpose of documentation and record keeping, it purchased a laptop from Pacer. However, within a month of the purchase, laptop crashed and there was a motherboard failure. Despite a warranty, Pacer failed to replace the motherboard. मतलब ये जो कंपनी है जिसकी यू नो ये लैपटॉप था, वो उसने मना कर दिया, नहीं किया। Which of the following statement is correct? अब हमको ये बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है। तो अब यहां पे कौन से प्रिंसिपल को का एप्लीकेशन होगा? प्रिंसिपल नंबर टू, जहां पे कि या था सेल्फ एम्प्लॉयमेंट या फिर कमर्शियल नेचर, ठीक है। तो अब देखो सेल्फ या फिर कमर्शियल, यही दो ऑप्शंस हैं। ये है फैक्ट्री मैन्युफैक्चरिंग बाइसिकल्स। ये अब कोई फैक्ट्री में एक आदमी तो काम नहीं कर रहा होगा, बहुत सारे लोग काम कर रहे होंगे, तो ये सेल्फ में आएगा, कमर्शियल में आएगा। जहां बहुत सारे लोग काम कर रहे हैं वो कमर्शियल नेचर में आ गया। तो ये जो आ, ये जो लैपटॉप खरीदा गया है ये कमर्शियल पर्पस के लिए, ना कि सेल्फ एम्प्लॉयमेंट के लिए है। तो which of the following statement is correct? Purchase of electronic items do not fall within purview of consumer law. देखो ये तो गलत है, कोई भी सामान हो सकता है, जब खाना पानी सब कुछ कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट में आ रहा है तो इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स क्यों नहीं आएगा? C L M L is a consumer, ये तो कंज्यूमर नहीं, देखो एसेंशियली क्योंकि ये कमर्शियल नेचर है तो कंज्यूमर नहीं होगा, राइट। तो अब देखो is not a consumer, a company is not a person and so can not be a consumer. देखो इस इसके ऊपर तो कोई पैसेज में बात ही नहीं किया गया था। जब पैसेज में कोई चीज बात नहीं करी गई है तो हम उसको इग्नोर कर देंगे कि कंपनी जो है वो पर्सन होता है नहीं होता है क्या होता है, वो पैसेज में नहीं दिया है, प्रिंसिपल में नहीं दिया है, उसको इग्नोर कर दो। ए डी छूट गया, C L M L is a consumer नहीं होगा, मेरा करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी। मेरे को अब ज्यादा दिमाग लगाना ही नहीं है। मैं हर बार आपको हर क्लास में यही कहता हूं कि अगर आप एक बार प्रिंसिपल सही से समझ गए तो आपके लिए आंसर पे आना डिफिकल्ट नहीं होना चाहिए। Next question.
नेक्स्ट क्वेश्चन ये कहता है कि Sita Das has been working as a freelance journalist. Freelance journalist का मतलब क्या होता है? फ्रीलांस का मतलब होता है समवन जो कि मल्टीपल जगहों के पे काम कर रहा है, वो किसी एक जगह पे कोई एम्प्लॉयमेंट नहीं कर रहा, वो फ्रीलांसिंग काम कर रहा है। वो उसको जो जब काम मिला उसने कर लिया, जब नहीं मिला तो नहीं किया। She write columns and news reports for various newspapers and is paid per article wise for each column and report. For the purpose of writing her book, she purchases, writing work, she purchases a Pacer laptop. Within a month, laptop crashed, motherboard failure. Which of the following statement is correct? अब देखो, फ्रीलांस जर्नलिस्ट जो है ये कमर्शियल नेचर का काम कर रही है या फिर ये सेल्फ एम्प्लॉयमेंट है। ये होगा सेल्फ एम्प्लॉयमेंट क्योंकि ये अकेले काम कर रही है और अपने आ, अपनी लाइवलीहुड अर्न करने के लिए काम कर रही है। तो ये सिर्फ अकेले कर रही है और अपने लिए कर रही है, अपने पेट भरने के लिए, अपने पैसे कमाने के लिए। तो ये फ्रीलांस जर्नलिस्ट जो है ये हो गया सेल्फ एम्प्लॉयमेंट। तो अगर सेल्फ एम्प्लॉयमेंट है तो आप कंज्यूमर हो गए अंडर कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट। तो अब आपको क्या देखना है, can not be a consumer दिया हुआ है, can not be a consumer, A हटा दो। Does not fall within the purchase of good, does not fall within the purview, does not fall हटा दो। Since she is using for the purpose of earning her livelihood, she will be a consumer. मिल गया मेरे को मेरा आंसर, ऑप्शन सी। तो again, if you are clear, our answers would not be wrong. Next question. Uh, Kalpavriksha Charitable Trust runs a hospital. Hospital charges a fee from its patient. Fee is, however, 30% less from all other services and medical devices sold to the patients. मतलब 30% कम पे वो कमर्शियल रेट से 30% लेस ले रहा है ये अपने पेशेंट से। इट्स अ चैरिटेबल ट्रस्ट, ठीक है। Hospital purchased a pacemaker from Saint Roots, a globally reputed manufacturer of pacemaker. Heart में लगाने का एक डिवाइस होता है जिसकी धड़कनें जो है धीरे चलती है, उसके दिल, उसके हार्ट में, दिल में जो है पेसमेकर एक डिवाइस डाला जाता है जो कि बैटरी से चलता है, तो वो सपोर्ट करता है आपके हार्ट को ताकि वो ठीक से पंप कर सके। To be resold to, to be resold to, देखो to be resold to is the keyword. Which of the following statement is correct? यहां पे देखो कुछ दिमाग नहीं लगाना, सिर्फ एक वर्ड पे पूरा तुम्हारा आंसर आ गया। रीसोल्ड, मैं किसी चीज को खरीद के फिर आगे बेच रहा हूं, कमर्शियल नेचर है। Ultimately what this hospital is doing, ठीक है आप कम पैसे में ले रहे हो लेकिन बिजनेस तो कर रहे हो ना।
थर्टी परसेंट लेस जो है आप ले रहे हो, आप चार्ज कर रहे हो, I get it, I agree, लेकिन it is a commercial nature irrespective of that, क्योंकि यहां पे आप रीसेल कर रहे हो किसी चीज को जो कि आपने कहीं से खरीदा है, राइट right? तो इस केस में which of the following statement is correct और should be correct? It's a charitable hospital, therefore it's a consumer in respect to the pacemakers purchase from Saint Roods. क्योंकि ये सेल्फ एम्प्लॉयमेंट तो की बात हो नहीं रही है, यहां सेल्फ एम्प्लॉयमेंट नहीं है, ठीक है, चैरिटेबल ही है भले नेचर, लेकिन फिर भी ये क्या है, आ, ये कमर्शियल नेचर तो है ही। तो हॉस्पिटल जो है वो therefore it is a consumer नहीं होगा, सो एसेंशियली कंज्यूमर नहीं होगा, ठीक है। तो can be considered to be a consumer, ये भी हटा दो। Sale of medical devices not covered by, ऐसा भी नहीं कहीं कहा गया, ये भी हटा दो। तो what we are left with is option B. तो एलिमिनेशन मेथड को जितना यूज कर सकते हो उतना ज्यादा यूज करो for the purposes of solving questions. Moving on to the next question. फिटजिट जो है वो एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है which provides physiotherapy and other ancillary medical services. Amit Ghosh ने बुक किया एक फिजियोथेरेपिस्ट को तीन महीने के लिए by paying an amount of twenty five thousand. फिटजिट ने गारंटी किया क्वालिफाइड फिजियोथेरेपिस्ट का, लेकिन जो फिजियोथेरेपिस्ट आए फर्स्ट टू विजिट्स में हैड नो ट्रेनिंग और certification. Amit Ghosh now seeks to proceed against Fitzit under consumer protection law. ठीक बात है, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में कोई भी गुड्स या सर्विस अगर आप लेते हो, जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया था ओला उबर का, यहां पे इसने दे दिया है कि आप कुछ फिजियोथेरेपी के लिए कोई सर्विस मंगवा रहे हो, so online platform service consumer होगा, ठीक है। Which of the following can be correctly inferred? Are not covered by consumer protection, गलत हो गया। ऑनलाइन सर्विसेज कंज्यूमर प्रोटेक्शन में आता है। Sir, since services are not covered by consumer protection, ये भी गलत हो गया। Online services are covered, are not, देखो यहां पे भी medical services are not covered, देख रहे हो, मतलब मुझे एसेंशियली पूरा पूरा पढ़ना भी नहीं पड़ रहा है कि ये इनने दिया क्या है। The only thing is when I know कि इसका आंसर होना क्या चाहिए, तो मैं ऑटोमेटिकली बस ये देख रहा हूं कि online services are not covered by consumer protection. कैसे यार, हमने ऑलरेडी यहां पे देखा था, देखो पीपल यूजिंग ऑनलाइन फैसिलिटीज, ठीक है, तो हु बायज और हायर्स गुड्स और सर्विसेज ऑनलाइन, तो वो भी consider, consumer is also a person जो ऑनलाइन कोई गुड्स खरीद रहा है या कोई सर्विस खरीद रहा है। तो अगर आप ये कहो यहां पे कि online services are not covered, तो ये गलत हो गया प्रिंसिपल थ्री के according. Since services are not covered by consumer protection, consumer protection goods as well as service दोनों की बात करता है, तो बी भी गलत हो गया। Medical service are not covered, ये तो पैसेज में कहीं पे भी नहीं दिया हुआ था। अगर नहीं होता मेडिकल सर्विस कवर्ड तो वो पैसेज में मेंशन्ड होता, तो मैंने इसको भी डिलीट कर दिया। तीन मेरे एलिमिनेट हो गए, जो मेरा बचा मेरे को आंसर मिल गया। तो इसीलिए कंफ्यूजन का भी ना चांसेस खत्म हो जाता है अगर आप एलिमिनेशन मेथड यूज करते हो। लेकिन एलिमिनेशन मेथड आप तभी यूज कर पाओगे जब before reaching to these four options you know what the answer should be in your head. चलो moving on to the next question. Jitesh Shah purchased from Breathe Easy, a company selling respiratory devices, a nebulizer. Nebulizer basically एक डिवाइस होता है जो नाक पे लगाया जाता है नेजल ट्रैक को क्लियर uh, करने के लिए। जब वो बहुत जाम हो जाता है कुछ लोगों का, तो उसको क्लियर करने के लिए नेबुलाइजर एक डिवाइस जो है वो लगाई जाती है। मतलब उससे यू नो आप वेपर वगैरह लेते हो ताकि आपका नेजल ट्रैक्ट खुल जाता है। Okay, for clearing his nasal passage. Okay ठीक है, ये एक्सप्लेनेशन दे दिया। Nebulizer was however defective and led to severe respiratory. अब देखो ये नेबुलाइजर जो है वो डिफेक्टिव था। नेबुलाइजर क्या हो गया, एक गुड हो गया, डिफेक्टिव हो गया, तो ये कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट के अंदर तो आएगा ही। जितेश शाह ने खरीदा। Okay, Jignesh is considering filing a, अच्छा जिग्नेश द बेटा, okay Jignesh is the son, is considering filing a complaint against Breathe Easy under consumer protection law. Which of the following statement can be correct? अच्छा देखो, अब देखो यहां पे एक और वो प्रिंसिपल आ गया। प्रिंसिपल नंबर वन, खरीदा किसने? बायर है फादर जितेश शाह, और uh, जिग्नेश शाह कौन है? Jignesh Shah is the user of the good. तो प्रिंसिपल वन में क्या वो दिया हुआ था कि नहीं दिया हुआ था? लाओ तुमको एक बार फिर से दिखा दो। A consumer includes any person who buys the goods and services as well as anyone who uses them. Anyone who uses them. तो even if उनका बेटा जिग्नेश जो है उसने नहीं खरीदा, but since he is using, Jignesh जो है is a user and hence a consumer. ठीक है, तो जिग तो जिग्नेश कंज्यूमर होगा। अब पहला क्या बोला है, Jignesh Shah did not purchase, he cannot be considered a consumer. Jignesh Shah is a user of the device, he can be considered a consumer. लो मेरे को मिल गया मेरा आंसर। सीडी छोड़ दो, देखने का जरूरत ही नहीं है। I am sure कि मेरा बी जो है ऑप्शन सही है। And that is how you can do your legal reasoning legal aptitude for your entrance examinations. अगर आप, अब मैं यहाँ पे आपको एक चीज और जल्दी से बता देता हूं कि अगर आप CLAT एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हो या किसी भी law entrance एग्जामिनेशन की आप तैयारी कर रहे हो तो we have a crash course program 2024 आप सबके लिए। ये एक स्मार्ट कोर्स है जहां आपको mock test, sectional test, NLU students के साथ mentorship, guidance sessions, recorded lectures जो है जहां पे आपका law, GK, current affairs, English, critical reasoning, mathematics आपकी सब जो है वो कवर होगी इस स्मार्ट कोर्स में। और इसकी फीस जो है वो सिर्फ और सिर्फ 7499 पे आती है। लेकिन ये कब आएगी? जब आप मेरा आ, प्यारा सा कोड, मेरा नाम जो है आ, वैभव, आप उसको यूज करोगे। So don't do not forget to use my code Vaibhav when you are purchasing the smart course of StudyIQ. ठीक है, so again do not forget to join us at uh, or rather on our uh, Telegram channel as well as on our Instagram page. आपको कई सारे अपडेट्स जो है वो मिलते रहेंगे। uh, कल शाम सात बजे फिर से आपसे वापस मुलाकात होगी। uh, तब तक के लिए stay safe, happy preparations, take care and goodbye.